गुद्धी आप नाम है जतिन खत्री आप सबका स्वाजत है इशांग डिसाइंस चैनल में तो जो अभी आगे आपने वीडियो देखा वो था पीवीसी रोलिंग शटर का वीडियो आपने ये पीवीसी रोलिंग शटर तो बहुत बार देखा होगा किचन के अंदर बहुत सा पर दीष्टबॉस करें है चिंद पर जाके रोर होजाती है तो यह पीवीसी रोलिंग शटर नाम बड़ देया किआझके प्लास्तिक का बना हुआ है और पीवीसी से बना हुआ है तो इसके अंदर आप जो देख रहे लाइनिंग ये उपर जाके रोल हो जाती है तो रोल होता है यानि कि एक box बनता है जिसके अंदर ये पूरा का पूरा रोल हो जाता है तो इसलिए इसको rolling shutter बोलते हैं जैसे आपने दुकानों के अंदर shutter देखे होंगे उसी तरह से ये प्लास्टिक का shutter है जो kitchen के अंदर storage box को cover क करते हैं जैसे आपने दुकानों के shutter देखे हैं उसी तरह से ये सिर्फ प्लास्टिक का बना हुआ है और इसकी average जो standard size है वो 2 by 4 की आती है और प्लास्टिक से बना हुआ होता है तो आपको easily अच्छा दिखे रहा और इसका maintenance बहुत कम है पानी में ये खराब नहीं होता इसलि एक जो अच्छी चीज हम अपने kitchen के लिए purchase करें तो हमें ये पता होना चाहिए कि इसकी pricing किती होती है तो इसकी pricing पूछने के लिए हमने shop के owner से बात करी चौथा राम जी से तो चौथा राम जी ने हमें बताया कि ये rolling shutter 2 by 4 की size में हमें मिलता है और तकरीबन तकरीबन इस प पूरुत हो तो काम मिले वरना unnecessary इसकी costing waste करने से कोई मतलब नहीं है इसके अलावा भी काफी सारे modular kitchen के option आते हैं आप उसके अंदर भी जा सकते हैं तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में वीडियो कर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल क सब्सक्राइब करें दो करें